तीन से छः महीने के बच्चे के लिए हमने ये इकतालीस फंदे लिए हैं, फोर्टी वन स्टिचेस लिए हैं और फंदे डाल के हमने ये रॉन्ग साइड से पहली सिलाई उल्टी बुनाई करनी है। अब हम ये सीधी साइड आ गए, राइट साइड, ये सिलाई भी हम उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम ये रॉन्ग साइड आ गए, उल्टी साइड। अब हम कैप का बॉर्डर बनाएंगे। जैसे हम बॉर्डर बनाते हैं तो बॉर्डर के लिए हम छः फंदे बेस कलर से ही बुनाई करेंगे, फर्स्ट कलर से। ये देखिए, ये हमने कैप का बॉर्डर बनाया है। तो हम पहला फंदा उतार लेंगे और पांच फंदे हम उल्टे बुनाई करेंगे। ये देखिए, हमारे टोटल ये छः फंदे हो गए। अब हम दूसरे रंग का वूल अटैच करेंगे और डिज़ाइन वाली लाइन बनाएंगे। तो हमने ये देखिए ऐसे एक फंदा हमने उल्टा बुनाई किया, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। ऐसे ही अब हम ये सिलाई कंप्लीट करेंगे जब तक एंड में हमारे चार फंदे नहीं रह जाएंगे। ये देखिए एंड में हमारे ये चार फंदे रह गए। अब यहीं से हम इसको टर्न कर लेंगे ऐसे करके, और ये धागे को हम आगे की तरफ ले आएंगे और ये यहाँ तक हम इसको उल्टा बुनाई करेंगे जहाँ पर हमारा ये हमने सेकंड कलर का धागा लगाया था। तो ऐसे और ये हमारी सीधी साइड है। ये देखिए ये आखिर का हमारा कलर्ड फंदा हो गया ऐसे। अब इस धागे को हम पीछे की तरफ कर देंगे और ये हमारे बॉर्डर के छः फंदे, अब इस धागे को हम आगे की तरफ ले आएंगे और ये छः फंदे हम ऐसे उल्टे बुनाई करेंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। अब हम ये सारी सिलाई पहले वाले रंग से उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम सारे फंदे बुनाई करेंगे। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे।
अब हम सीधी साइड आ गए। अब हम ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम रॉन्ग साइड आ गए। अब फिर हम डिज़ाइन वाली लाइन बनाएंगे। तो हम पहले ये छः फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। पहला फंदा हमने उतार लेना है और ये पांच फंदे हम उल्टे बुनाई करेंगे। ये पांच फंदे हमने उल्टे बुनाई किए, ये टोटल हमारे छः फंदे हो गए। अब आप ध्यान से देखिए, हमने ये वाले फंदे को अब हम ये दूसरे रंग से बुनाई करेंगे तो इस वाले धागे को हम ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और ये धागा हमारा ऐसे ऊपर की तरफ आ जाएगा। ऐसे एक फंदा हमने उल्टा बुनाई की है दूसरे रंग से, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। ऐसे अब हम ये सिलाई बुनाई करेंगे जब तक हमारे एंड में चार फंदे नहीं रह जाएंगे। ये देखिए हमारे एंड में चार फंदे रह गए। अब यहीं से हम इसको टर्न कर लेंगे और धागे को आगे की तरफ कर देंगे। अब ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे जब तक हमारे एंड में छः फंदे ना रह जाएं। अब ये धागे को हम पीछे की तरफ कर देंगे। ये धागे को हम आगे की तरफ लाकर पांच फंदे हम उल्टे बुनाई करेंगे। आखिर का एक फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम रॉन्ग साइड आ गए। अब फिर से हमने फर्स्ट कलर से ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे।
अब ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। और फिर से हम डिज़ाइन वाली लाइन बनाएंगे। दो सिलाइयाँ हम बेस कलर से सिंपल बुनाई करेंगे। जब हम सिंपल बुनाई करेंगे तो हम पूरी सिलाई, दो सिलाइयाँ पूरी सिलाइयाँ बुनाई करेंगे, सीधी साइड से भी और उल्टी साइड से। जब हम डिज़ाइन वाली सिलाई बुनाई बुनाई करेंगे तो हम यहाँ से ये छः फंदे उल्टे बुनाई करेंगे और फिर डिज़ाइन वाली सिलाई बुनाई करेंगे और यहाँ पर हम ये चार फंदे बिना बुने छोड़ देंगे। और फिर सीधी साइड से हम ये सारी सिलाई यहाँ तक उल्टी बुनाई करेंगे और यहाँ से छः फंदे हम पहले वाले रंग से उल्टे बुनाई करेंगे। फिर हम बेस कलर से पहले वाले रंग से ये सिलाई पूरी बुनाई करेंगे। ऐसे करके हम ये दो दो सिलाइयाँ बुनाई करते जाएंगे। दो सिलाइयाँ हम प्लेन बुनाई करेंगे, दो सिलाइयाँ हम डिज़ाइन वाली बुनाई करेंगे। अब मैं आपको ये कंप्लीट करके बताती हूँ। अब ये हमारी कैप कंप्लीट हो गई है। ऐसे करके हमने ये डिज़ाइन वाली हमने धारियाँ काउंट करेंगे तो ये हमने बत्तीस धारियाँ डिज़ाइन वाली बनाई हैं। और मैं आपको इसको नाप कर भी दिखा देती हूँ। हम इसको ऐसे नापेंगे तो ये देखिए यहाँ से इसको ऐसे इसकी लंबाई ये तकरीबन साढ़े अट्ठाईस सेंटीमीटर है और इसकी हाइट कैप की यहाँ से ऐसे नापेंगे तो ये सेवनटीन सेंटीमीटर, सत्रह सेंटीमीटर है। अब हम कैप को बंद करेंगे। तो हम ये दो दो फंदों का एक फंदा बनाते जाएंगे। हमने बेस कलर से एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बुनाई कर ली है। ये हमारी सीधी साइड है और सीधी साइड से हम इसको बंद करेंगे। तो हम ऐसे ये दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर इस फंदे को हम सिलाई पे लेंगे, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर इस फंदे को सिलाई पे लेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ऐसे हम अब ये सारे फंदे बंद करेंगे।
अब हम यहाँ से धागे को काट देंगे। और इसको बंद कर देंगे प्रॉपर। ये देखिए, ये देखिए ये हमारी कैप बनकर तैयार होगी। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। हम सिलाई इसको सीधी साइड से करेंगे ऐसे। हम यहाँ तक इसको पहले सिलाई कर लेंगे। अब ये हमारी उल्टी साइड ऊपर की तरफ है, इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए ये हमारी सीधी साइड अब ऊपर आ गई। अब हम इसको सीधी साइड से सिलाई करेंगे। हमने ऐसे यहाँ से हम पहले इसको पक्का कर लेंगे। अब आप ध्यान से देखिए, हमने यहाँ से, ये देखिए यहाँ से एक फंदे को उठाएंगे, फिर हम यहाँ से एक फंदे को, एक फंदा हमने यहाँ से उठाना है और एक फंदा हमने इस साइड से उठाएंगे। अब ये हमारी यहाँ से यहाँ तक देखिए हमने कैप की सिलाई कर ली है। अब इसको हम राउंड सिलाई करेंगे, तो इसी धागे से हमने इसको ऐसे पास पास, ये देखिए ऐसे ये हम पॉम पॉम इस पर अटैच कर देंगे। ऐसे ये खूबसूरत सी कैप आप अपने बेबी के लिए बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।